आप सबी के एक जाम दौर चैनल में साथ सेप्टेमबर 2020 के हिंदी का इंटरफर्सन फिर से आपका स्वागत आई शुरू करते हैं आज का का इंटरफर्स का सेशन लेते हैं आज का हेडलाइन का एंटरफर्स अगर आप मारे चनल पर नए हैं और अभी तेख सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे साथ ही बेल आइकन को दबा लिजे तो आज का हिड्लाइन स्क्रेंट पर सिए हैं वीत मंत्राले के अनुसार अगस 2020 में GST कितना संग्रा किया गया है और इसको आफसन ह 26,449 करोड रुपे 56,449 करोड रुपे 86,449 रुपे और 96,449 करोड रुपे और इसका सही उत्तर है 86,449 करोड रुपे यह अगस 2020 में वीत मंत्राले के द्वाला गोशना किया गया कितने 86,449 करोड रुपे का GST के संग्रा हुआ है अब शुरू करते हैं आज का करेंटे पर सेसन और लेते हैं आज का पहला कोस्टन हाली में भारत ने पपजी गेम समय कितने चाइनीज एप पर प्रतिवंद लगा दिया है और इसको आपसन है 120, 135, 145 और 118 तो 118 एपस पे भारत सरकार ने चाइनीज एप पर बैन लगा दिया है आईए अब जानते हैं इसकी व्याख्या सरकार द्वारा इस बार जिन चीनी एप पर प्रतिवंद लगाया गया है उसमें पफजी के लिविक, वीचैट, वीचैट रीडिंग, एप लॉक, कैरम फ्रेंट्स जैसे मुबाइल एप सामिल है भारत ने जून के आखिर में ट सब्सक्राइब की मंतारे के धारा उन्हें तर एक के तहट इन मुबाइल एप्स पर बैन लगाने का फैसला किया गया है कि किन सरकार ने भारतिय विवानन कपनियों को निम्ण में से कितने पर्तियस्त घरेली ऊरानों के लिए मंझूरी प्रदान कर दी है सब्सक्राइब जानते हैं इसकी व्याख्या किन सरकार ने भारतिये विमानन कंप्रियों को साथ परतिसाथ घहलू उरानों के लिए मंजूरी प्यदान कर दी है इसके पहले एरलाइन्स को नेटवर्क कैपिसीटी का सिर्फ 45 पर सब्सक्राइब तक इस्तमाल करने के मंजूरी दी गई थी देश में 25 मार्च को लगाए गया लॉग्डाउन के चलते विमान सिवाव पर रोक लग गई थी बाद में 25 माई को घरलू नानों को 33 परतिसाथ की छमता के साथ शुरू कर दिया गया था हाली में किस देश के एक सिर्फ अदालत ने हिंदू विद्वा महिलाओं को क्रिसी और गयर क्रिसी जमीन दोनों पर अधिकार देने के गोस्टना की है और इसको आफसन है पाकिस्तान बंगलादेश इराक अफगानिस्तान और इसका सही उत्तर है बंगलादेश आईए अब अदालत के इस फैसले के साथ ही उनका अपने पती के संपत्ति पर अधिकार का रास्ता साफ हो गया उन्हें अपने जीवन काल में उस संपत्ति को बेशने का भी अधिकार होगा बढ़ते आज के चोथे का इंटरफर्स के तब हाली में किसने पाकिस्तान के प्रधामत्री के विशेज सलाकार के पस से अपना इस्तिपाद दे दिया है और इसको option है पूर्व लेफ्टिनेंट जनर्नल अजीम अशीम बाजवा पूर्व लेफ्टिनेंट जनर्नल फैज अहमद, राहिल सरीफ और आसीम मुनीर और इसका सही उत्तर है पूर्व लेफ्टिनेन जनर्रल असीम बाजवा आईए जानते हैं व्याख्या पाकिस्तान के प्रधावंत्री इमरान खान के विशेस सलाकार के रूप में तैनात रिटायर लेफ्टिनेन असीम बाजवा ने इस्तिपाद दे दिया है असीम बाजवा और इसको आफसन है दस अगस्त बारा मार्च दो सिप्तिम्बर पंदराज जनुवरी और इसका सही उत्तर है दो सिप्तिम्बर आईए जानते हैं इसकी ब्याख्या विसु नारियल दिवस प्रतेक वर्स दो सितंबर को मना आयाता है नारियल दिवस के दिन नारियल से बनी विभीन वस्तों की परदस्तियां लगाई जाती है नारियल एक एसा फैला है जिसका प्रतेक भाग का हम तरह तरह सुप्योग कर सकते है नारियल दिवस्त नारियल की महत्ता को रेकांकित करता है वित मंत्राले के अनुशार अगस्त 2020 में GST क्रेक्षन कितना किया गया था और ये हेडलाइन्स कोशन में था इसका सही उत्तर है 6449 करोर रुपे आई अब जानते हैं इसकी व्यक्षा वित मंत्राले ने कहा कि सकल माल एवंग सिवा कर GST संग्रा अगस्त महिन में 6449 करोर रुपे रहा यह लगातार दूसरा महिना है जब GST संग्रा कम हुआ है इससे पहले जुलाई में यह 87422 रुपे था सालाना आधार पर GST संग्रा 12% कम रहा ब्रीटिश ड्राइवर लुइस हैमिल्टन ने निम्ने से कुकिस रेस को जीत कर इस साल की पांचवी ट्रॉफिय अपने नाम की है इसको ऑप्सन है स्पैनिस ग्रांड प्री लीग सिंगापूर ग्रांड प्री लीग करनारा ग्रांड प्री लीग लुइस हैमिल्टन ने शुरू से आखिर बटत बना कर कि लिग जीती जो उसके करिया का नासीवा खिताब है है मिल्टन की साथ रेस में पांच वी जीते और चैंपियंटिशिप में उन भुटास पर 47 अंकी बटत बना ली लुइस हैमिल्टन का जन्म साथ जनवरे 1985 को हुआ था निन में से किस राज्जने में पंद्रा सो करो रुपे की लागा से विस्प के सबसे बरे ट्वाय मीजियम बनाने की घोशना की है और इसको आफसन है पंजाब दिल्ली गुजरात रास्थान और इसका सही उत्तर है गुजरात आई अब जानते हैं इसकी व्याख अधनी काल तक के गारा लाग से जादा खिलों ने प्रदरसीत किये जाएंगे बड़ते आज के नवेकर इंटरफर्स की तरफ किस देश के सलामी बल्लेवाज निशाद थ्रांगा परनविताना ने अंतराश्टी क्रिकेट के सभी प्राइड उपर से सन्याज की घोशना कर अधनी कर दी है और इसको आफसन ने आश्ट्रिया इंग्लेंड श्रीलंका बंग्लादेश और इसका सही उत्तर है स्री लंका अब आई यह जादते इसकी व्याक्या स्री लंका के सलामी बल्लेवाज निशाद थ्रांगा ने अंतराश्टी क्रिकेट के सभी प्राइड उपर से सन्याज की घोशना कर दी है उन्हें 32 टेस्ट में स्री लंका का प्रत्री ने रित्व किया इस इन्होंने इसमें दो सतक और 11 और सतक सहीद 1792 रन बनाए हैं देखते हैं आज का दस्वारा अंतीम का इंटेफर्स राश्टी एक खेल दिवस निन में से किस दिन मनाया जाता है और इसको ऑफसन है 29 अगस्त 15 मार्च 10 जनौरी और 12 जून और इसका सहीद उत्तर है 29 अगस्त आई अब जानते हैं इसकी व्यक्या हर सार 29 अगस्त को भारत में राश्टी खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत के होकी टीम के अश्टार रहे मेजर ध्यान चंत की जयांती पर 29 अगस्त दोजाबारों को पहला राश्टी खेल दिवस मनाया गया था इस दियो इस दिन को इस महान की खिलारी के संभान में मनाया जाता है और द वीडियो में तब तक के लिए गुरुबाय है